समस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हिंदी नोलिश शो में तो दोस्तों आप में से जातर लोगों का यही सपना होगा कि जम कर पढ़ाई करनी है उसके बाद अच्छी सी डिगरी लेनी है और फिर उसके बाद एक बढ़िया सी कमपनी में नोकरी करके खूब पैसा कमाना है जिससे कि हम अपने और अपने परिवार के सपने पूरे कर सके लेकिन जैसा कि आप जानते ही है कि जितना कहने में और सुनने में ये आसान है असल में है नहीं क्योंकि पहले आपको सालों तक पढ़ाई करनी पड़ेगी उसके बाद एक कमपनी में नोकरी के लिए जद्दो unique company है जिसमें मात्र 6 साल काम करने के दोरान आप तो अरब पती बन ही जाओगे साती आपकी पत्नी आपके माता पिता आपके बच्चे और बच्चों की बहु भी अरब पती बन जाएंगी वो भी शादी से हफ्तों पहले कोंगे कि यार दुनिया में ऐसी कौन सी company है तो इस company का नाम है पाकिस्तानी सेना जी हां दरसल खबर निकल कर सामने आई है पाकिस्तान से और खबर सुनकर आप हैरान रह जाओगे दरसल जिस देश में भुकमरी के हालात है हाल ही में इतनी भयंकर बाड़ आई है जिसमें हजारों लोगों की जान गई है और वहां पर खाने के एक अलग देशों की दहलीज पर जाकर भीक मांग रहा है ऐसे देश के आर्मी चीफ का जब टेक्स रिकोर्ड बाहर आता है तो पूरी दुनिया हक्की बक्की रह जाती है पाकिस्तान के लोग खुद हैरान है दरसल पुरा मामला कुछ ऐसे है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ के पर पर बाजवा पिछले 6 सालों से तैनात है और जो आर्मी चीफ होता है उससे संबंदित हर एक चीज को बहुती गुप्त तरीके से रखा जाता है लेकिन हाल ही में पाकिस्तान की ही एक खोजी पत्रकारता वेबसाइट है जिसने आर्मी चीफ के टेक्स डोकुमेंट मीडिया में लीक कर दिये और टेक्स डोकुमेंट देखकर आप हैरान रह जाओगे दरसल इसमें बताईए गया है कि आर्मी चीफ की संपत्ती पिछले छे सालों में लगभग साड़े बारा अरब से भी ज्यादा बढ़ चुकी है वो अरब पती बन चुके हैं छे सालों में और उनकी तो छोड़ो उनक पत्नी भी अरब पती है उनकी पत्नी की संपत्ती दो अरब है इतना ही नहीं आर्मी चीफ के जो बेटे हैं वो सारे के सारे अरब पती है इतना ही नहीं आर्मी चीफ के बेटों की पत्नी भी अरब पती है और हाल ही में इस डोकुमेंट में यह भी बताया गया है कि जब आर सारे पैसे आ जाते हैं उसके नाम पर धेर सारी संपत्ती धेर सारी प्रोपर्टी आ जाती है और सबसे हैरान करने वाली बात तो ये है कि ये सब कुछ खुलेाम हो रहा था टेक्स डिपार्टमेंट की आखों के सामने हो रहा था रिकोर्ड में दर्ज था लेकिन टेक्स डिप कर खाने में व्यस्त है अब जब नहीं सरकार आई है जिसमें शाबाज शरी प्रदान मंतरी है वो भी कोई action नहीं ले रहे उल्टा उन्होंने उस खोजी पत्रकारता website के खिलाफ यहाँ पर जाच शुरू कर दी है कि आपने ये text document बाहर क्यों release करें और आपको एक और मजे की बात बता दो कि army chief की जो लगबग 13 अरब की संपत्ति बाहर निकल कर सामने आई है यह तो वो है जो text department के record में दर्ज है जो सब के सामने है खुले आम है अब आप खुद सोच लीजिए कि जब 13 अरब तो सफेद कमाई है तो काली कमाई कितनी ज़्यादा होगी क्योंकि इन्होंने बहुत सारा अपना पैसा दुनिया भर के अलग-अलग देशों में पार्क करके रखा हुआ है UAE में, सौधी में, योरप के धेरो देशों में इन्होंने अलग-अलग जगा फ्लैट, प्रोपर्टी, विला खरीद के रखे हुए हैं उसकी कितनी ज़्यादा वैल्ली होगी पर देखिए, इसके लिए आप पाकिस्तानी सेना परमुक को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते, क्योंकि ये तो वहाँ का ट्रेडिशन है, ये तो वहाँ का कल्चर है, जो भी पाकिस्तानी सेना परमुक रिटार होने को आता है, उसकी संपत्ती अचानक से अर्बो डोलर में हो सवस्था बरबाद हो चुकी है, देश में पॉलिटिकल संकट है, उसके बावजुद पाकिस्तानी सेना का करॉप्शन ओल्टाइम हाइपर है, लेकिन इस पूरे मामले को समझने के बाद, आपको ये बात आसानी से समझ आ गई होगी, पाकिस्तान की आज ये हालत है क्यों, हाला कि पूरे मामला आपने सुन लिया है, कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपका इस पर क्या मानना है, थैंक्यू वेर मच पूराचिंग वीडियो,